Hi friends, this is Riyaz Khan, your English language trainer. Today we are going to talk about the story The Dhobi's Donkey. Donkey का मतलब होता है गधा, यानी धोबी का गधा, धोबी का गधा, ये कहानी है हमारी। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है, देयर लिव्ड अ धोबी, एक धोबी रहता था, इन अ विलेज, एक गांव में। ही हैड अ डोंकी, उसका एक गधा था, एंड अ डॉग, और एक कुत्ता था, एज हिज पेट्स, एज मतलब के रूप में, पेट्स मतलब पालतू जानवर। उसके पास एक गधा और एक कुत्ता था अपने पालतू जानवर के रूप में। द डॉग गार्डेड, कुत्ता रक्षा करता था, गार्ड मतलब होता है रक्षा करना। हिज मास्टर्स हाउस, मास्टर मतलब मालिक, अपने मालिक के घर की कुत्ता रक्षा किया करता था। एंड अकम्पनीड, अकम्पनी का मतलब होता है साथ साथ जाना, हिम मतलब उसकी, और कुत्ता उसके साथ साथ जाता था। वेयर एवर ही वेंट, जहाँ जहाँ उसका मालिक जाता था, ही मतलब उसके मालिक के लिए आया, तो कुत्ता उसको अकम्पनी किया करता था, कुत्ता उसके साथ साथ जाता था जहाँ जहाँ उसका मालिक जाता था। The donkey used to carry the load of clothes, load मतलब बोझ या वज़न, तो गधा कपड़ों के बोझ को ले जाया करता था। The dhobi loved his dog very much, ये पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है और सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल किया गया है। तो धोबी अपने कुत्ते को बहुत ज़्यादा प्रेम किया करता था। एंड द डॉग, और कुत्ता, वेनेवर, जब जब, ही सॉ हिज मास्टर, जब जब वो अपने मालिक को देखा करता था, वुड बार्क, अब वुड बार्क का जो सब्जेक्ट है वो है द डॉग, और द डॉग वुड बार्क यानी जो कुत्ता था वो भौंका करता था, अ लिटिल मतलब थोड़ा, एंड बैग हिज टेल, और अपनी पूंछ को हिलाया करता था। एंड द डॉग, और कुत्ता, whenever he saw his master, जब जब वो अपने मालिक को देखा करता था, वुड बार्क अ लिटिल, थोड़ा भौंका करता था, एंड बैग हिज टेल, और अपनी पूंछ हिलाया करता था। He would raise his front legs, वह अपनी आगे की या सामने की टांगों को उठाया करता था, रेज मतलब होता है उठाना, एंड पुट दैम, और उनको रख देता था, on the chest of his master, अपने मालिक के सीने पर रख दिया करता था। धोबी वुड पेट, पेट मतलब होता है थपथपाना, धोबी थपथपाता था हिज डॉग, अपने कुत्ते को, इन रिटर्न, बदले में, धोबी अपने कुत्ते को बदले में या वापसी में थपथपाया करता था। फॉर हिज लविंग जेस्चर, उसके प्यार से भरे हाव भाव या इशारे के लिए उसको थपथपाता था। इसको एक बार फिर से समझते हैं यहाँ से। एक बार की बात है, एक धोबी एक गांव में रहता था, उसका एक गधा और कुत्ता था उसके पालतू जानवर के रूप में। कुत्ता उसके मालिक की घर की रक्षा करता था और उसके साथ साथ जाता था जहाँ जहाँ उसका मालिक जाता था, और गधा कपड़ों के बोझ को, वज़न को ले जाया करता था। धोबी अपने कुत्ते से बहुत ज़्यादा प्रेम किया करता था और कुत्ता जब जब अपने मालिक को देखता था थोड़ा भौंका करता था और अपनी पूंछ हिलाया करता था। वह अपने आगे की टांगें या सामने की टांगों को उठाया करता था और अपने मालिक के सीने पर रख देता था उन टांगों को। धोबी बदले में या वापसी में अपने कुत्ते को थपथपाता था उसके लविंग जेस्चर के लिए, यानी उसके प्यार से भरे हाव भाव या इशारे के लिए। आगे बढ़ते हैं। This made the donkey jealous. This मतलब इस चीज़ ने, मेड मतलब बना दिया, डोंकी मतलब गधे को, जेलस मतलब जलन से भरा हुआ यानी ईर्ष्यालु। इस चीज़ से जो गधा था वो जलन से भर गया यानी ईर्ष्यालु हो गया। He cursed his ill fate. Curse मतलब होता है कोसना या बुरा भला कहना। इल फेट का मतलब होता है बदकिस्मती, बुरी किस्मत। उसने आ, उसने अपनी बदकिस्मती को कोसा। What a bad luck I have. A bad luck मतलब कितनी बुरी किस्मत है मेरी। I have मतलब मैं रखता हूँ या मेरे पास है। What a bad luck कितनी बुरी किस्मत, I have मेरी है। ये एक, एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। तो my master does not love me, मेरा मालिक मुझसे प्रेम नहीं करता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। इन स्पाइट ऑफ ये एक प्रीपोजिशनल फ्रेज है, इसका मतलब होता है के बावजूद। My hard labour यानी मेरे कठोर परिश्रम, कठोर मेहनत के बावजूद मेरा मालिक मुझसे प्रेम नहीं करता है। नाउ अब, I must do मुझे ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। व्हाट मतलब जो, this dog यह कुत्ता, डज करता है, टू प्लीज़ खुश करने के लिए, my master मेरे मालिक को। प्लीज़ का मतलब होता है खुश करना। तो नाउ अब, I must do मुझे ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। What this dog does जो यह कुत्ता करता है, टू प्लीज़ my master मेरे मेरे मालिक को खुश करने के लिए। अभी यहाँ से समझते हैं इसको एक बार। तो इस बात ने गधे को जेलस कर दिया, यानी जेलस बना दिया, यानी जलन से भरा हुआ बना दिया, और उसने अपनी बुरी किस्मत को कोसा, बुरा भला कहा और बोलता है कि कितनी बुरी किस्मत है मेरी, मेरा मालिक मुझसे प्रेम नहीं करता है मेरे कठोर परिश्रम के बावजूद। अब मुझे ज़रूर से ज़रूर वो सब करना चाहिए जो यह कुत्ता करता है मेरे मालिक को खुश करने के लिए। सो इसीलिए the next time अगली बार, when he saw his master coming अगली बार जब उसने अपने मालिक को आता हुआ देखा, कमिंग मतलब आता हुआ, सॉ मतलब देखा, जब उसने अगली बार जब उसने अपने मालिक को आता हुआ देखा, ही रैन टुवर्ड्स हिम वह उसकी तरफ भागा, टुवर्ड्स मतलब की तरफ, रन मतलब भागा या दौड़ा, वह उसकी तरफ दौड़ा या भागा। He brayed a little, a little का मतलब होता है थोड़ा, और ब्रे ब्रेड का मतलब ब्रे की सेकंड फॉर्म में ब्रेड, इसका मतलब होता है जो गधे होते हैं वो रेंगते हैं, रेंकना, ठीक है, गधे रेंगते हैं। तो ही ब्रेड अ लिटिल वो थोड़ा रेंका, रेंका जैसे कुत्ते कुत्ते क्या करते हैं, भौंकते हैं, तो गधे रेंगते हैं मतलब ढेंचू ढेंचू की आवाज़ निकालते हैं, हैंचू हैंचू बोलते हैं। And try to wag his tail और उसने अपनी पूंछ को लहराने की मतलब पूंछ को हिलाने की कोशिश की। He raised his front legs उसने अपने सामने की टांगों को उठाया, एंड पुट दैम और उन टांगों को रख दिया, ऑन his masters body अपने मालिक के शरीर पर रख दिया।
एक बार यहाँ से हम इसको पूरा पढ़ेंगे। This made the donkey jealous. इस बात से जो गधा था वो ईर्ष्या जलन से भर गया। उसने अपनी बुरी किस्मत को कोसा, बुरा भला कहा और बोलता है कि कितनी बुरी किस्मत है मेरी, मेरा मालिक मुझसे मेरे कठोर परिश्रम के बावजूद प्रेम नहीं करता है। अब मुझे ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए जो यह कुत्ता करता है मेरे मालिक को खुश करने के लिए। इसलिए अगली बार जब उसने अपने मालिक को आता हुआ देखा तो वह उसकी तरफ भागा। वो थोड़ा ढैंचू ढैंचू हैंचू हैंचू की आवाज़ निकाली उसने और अपनी पूंछ को हिलाने की कोशिश की। उसने अपने सामने की टांगों को उठाया और उन टांगों को अपने मालिक के शरीर पर रख दिया। The dhobi got frightened. जो धोबी था वो भयभीत हो गया, डर गया। टू सी देखकर his donkey's abnormal behaviour. Abnormal का मतलब होता है असामान्य या असाधारण, बिहेवियर मतलब बर्ताव या व्यवहार। तो धोबी जो था अपने गधे अपने गधे का असामान्य व्यवहार या असाधारण व्यवहार को, बर्ताव को देखकर डर गया, भयभीत हो गया धोबी। ही थॉट, उसने सोचा दैट की the donkey might have gone crazy. Crazy मतलब पागल सन की दीवाना। माइट हैव जब आता है तो उसका मतलब शायद ऐसा हो गया हो, तो गधा शायद पागल हो गया है। सो, इसीलिए ही पिक्ड अप अ लाठी, उसने एक लाठी उठाई and beat up. Beat up का मतलब होता है, बीट मतलब पीटना और बीट अप का मतलब बुरी तरह से पीटना। The donkey, उसने डोंकी को बुरी तरह से पीटा। टिल मतलब तक, इट मतलब यह, यह आया गधे के लिए। फैल मतलब गिर गया, ऑन the ground, जब तक ये ज़मीन पर नहीं गिर गया तब तक पीटा। अब हम इसको यहाँ से समझते हैं। सो द नेक्स्ट टाइम, इसलिए अगली बार जब उसने अपने मालिक को आता हुआ देखा, वह उसकी तरफ भागा और उसने थोड़ा हैंचू हैंचू ढैंचू ढैंचू की आवाज़ निकाली और अपनी पूंछ को हिलाने की कोशिश की। उसने अपने सामने की टांगें उठाई और उनको अपने मालिक के शरीर पर रख दिया। धोबी डर गया अपने गधे की असाधारण बर्ताव को देखकर। उसने सोचा कि गधा शायद पागल हो गया है, इसलिए उसने एक लाठी उठाई और गधे को बुरी तरह से पीटा जब तक कि वह गधा ज़मीन पर नहीं गिर गया। मोरल, इस कहानी का जो मोरल है, मोरल मतलब नैतिक शिक्षा, नैतिक। जेलसी इज़ हार्मफुल, जेलसी का मतलब होता है जलन, ईर्ष्या। हार्मफुल मतलब हानिकारक, कि जो ईर्ष्या होती है, जलन होती है, वो हानिकारक होती है। यहाँ पर ये स्टोरी हमारी ख़त्म होती है। अब हम नेक्स्ट स्टोरी में बात करेंगे। See you again.